नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सी ए Rajender Arora है। आज हम अपने यूट्यूब चैनल पे एक और नई वीडियो के साथ आपके सामने पेश हुए हैं। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों आप जितने से ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करते हैं, हमारे वीडियोस को शेयर करते हैं, उससे आ, मेरा पर्सनली मनोबल, मेरा प्रोत्साहन बहुत बढ़ता है। आ, मुझे एक मोटिवेशन मिलता है और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा काम आपके लिए करने के लिए। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो बेसिकली gst practitioner के ऊपर है। छत्तीस महीने और आज बाईस दिन हो गए हैं सब्जेक्ट को। आ, अगर पूछा जाए तो सबसे पहला सवाल कि gst practitioner registration लेना क्यों है। gst practitioner registration का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि रूल चौरासी ये कहता है कि जब भी आपको gst अथॉरिटीज़ के सामने अपेयर होना है तो जब तक आप रूल तिरासी में रजिस्टर्ड नहीं होते हैं तब तक आप अपेयर नहीं हो सकते। तो आ, मेरे हिसाब से आ, अभी तक प्रेस नहीं किया जा रहा है इस पर्टिकुलर रूल के एप्लीकेशन को, but in times to come this is going to be very very important. And this is also one more thing, जो हमारे gst practitioner रजिस्टर्ड होंगे उनके पास एक और फैसिलिटी होती है कि वो पावर अटॉर्नी ले सकते हैं G S T P C T zero five, G S T P C T zero five form में एक तरीके से ऑथराइजेशन ले सकते हैं from the registered tax payer की जो भी डाटा, जो भी इंफॉर्मेशन उसने सप्लाई की है वो उसकी जिम्मेदारी उसी की है और जो भी कंप्लायंस करने वाला है या जो भी रिप्रेजेंटेट करने वाला है उसकी जिम्मेदारी नहीं है। कौन हो सकता है? कोई भी सिटीजन ऑफ the country हो सकता है, पर्सन ऑफ साउंड माइंड होना चाहिए, इंसॉल्वेंट डिक्लेयर नहीं होना चाहिए, कन्विक्टेड नहीं होना चाहिए। एलिजिबिलिटी में कोई भी रिटायर्ड गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो सकता है, कोई भी सेल्स टैक्स रिटर्न जो प्रिपेयरर था, सेल्स टैक्स जो प्रैक्टिशनर रजिस्टर्ड था, पिछले पाँच साल रजिस्टर्ड रहा, टैक्स रिटर्न प्रिपेयरर जो पाँच साल से रजिस्टर्ड है और अपॉइंटेड डे पे भी रजिस्टर्ड है तो वो हो सकता है, ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट हो सकता है, C A C M A C S हो सकता है। कोई भी इस कैटेगरी में अगर कोई भी व्यक्ति होगा तो वो G S T registered practitioner practitioner G S T practitioner हो सकता है। सेक्शन अड़तालीस गवर्न करता है इसको, रूल तिरासी, तिरासी ए, तिरासी बी और चौरासी गवर्न करता है इसको। आपको सबसे पहले रूल तिरासी में एक रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे कराना होता है, बड़ा ही सिंपल प्रोसेस है। जैसे कि आप नया रजिस्ट्रेशन करवाते हैं वैसे gst practitioner के रजिस्ट्रेशन के लिए भी आप जा सकते हैं, अपनी डिटेल्स भरें, सारी इन्फॉर्मेशन देता है, पूछता है आपसे, आपकी क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट का प्रूफ मांगेगा, आपका एड्रेस प्रूफ वगैरह वगैरह, जो भी आपको नए रजिस्ट्रेशन के लिए चाहिए होता है, बेसिक चीज़ें काफ़ी सारी वो मांगता है। उसके बाद जुरिस्डिक्शनल ऑफिसर जो भी आपका है, जिसके पास भी स्टेट या सेंटर के पास वो डाटा जाता है, जो भी उसके पास रजिस्ट्रेशन जाता है gst practitioner का, अगर वो सेटिस्फाइड होता है तो आपको एक G S T P C T zero two में सर्टिफिकेट इशू कर देता है। इस सर्टिफिकेट को लेने के बाद आपको Rule eighty three capital A में आपका एक एग्जाम डिसाइड किया गया कि साल में दो बार national authority, basically National Academy of Customs Indirect Taxes and Narcotics, NACIN कहते हैं उसको, वो साल में दो बार आपका एग्जाम लेगी और आपको वो एग्जाम क्वालिफाई करना है gst practitioner बनने के लिए। एग्जाम की डिटेल्स क्या होती हैं, कैसे होता है, मतलब कब कब होता है, उसमें क्या आता है क्या नहीं आता है, कैसे किया जाए, वो सब एक हम सेपरेट वीडियो के द्वारा आपको बताएंगे। आज एक प्रिलिमिनरी और इंट्रोडक्टरी इंट्रोडक्टरी वीडियो है about this G S T practitioner. तो एक बार ही आप रजिस्टर्ड हो जाते हैं, P C T zero two issue हो जाता है, आपको एग्जाम क्वालिफाई करना होता है। साल में दो बार नेसिन के द्वारा एग्जाम लिया जाता है। और मैंने आपको ये पहले ही बता दिया कि इसके फायदे क्या हैं। बेसिकली बहुत ज़रूरी हो जाएगा आने वाले दिनों में gst practitioner होना, और मैं समझता हूँ कि आपको एक स्टेटस भी मिलता है, आपको एक रिकॉग्निशन मिलती है, आपको एक इंडिविजुअलिटी पता लगती है और डिपार्टमेंट उस बात को रिकॉग्नाइज भी करता है। तो मेरे हिसाब से सभी जितने भी gst में प्रैक्टिस करने वाले लोग हैं उनको इसको कंसिडर करना चाहिए और gst practitioner के रूप में अपने आप को इनरोल ज़रूर डिपार्टमेंट के पास कराना चाहिए। आखिरी में आपको कहूँगा कि जब आप एक बार एक स्टेट में gst रजिस्ट्रेशन, जो भी gst practitioner का रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं, तो वो एक स्टेट का रजिस्ट्रेशन आपका पूरे भारत में चलेगा। एक ही स्टेट में करवाने के बाद आपको ऐसा नहीं है कि बाकी सब इकतीस बत्तीस स्टेट्स में कराना पड़ेगा, आपका एक स्टेट का रजिस्ट्रेशन पूरे भारत में चलेगा। तो बाकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अबाउट the examination part कि कैसे एग्जाम होता है, क्या होता है, क्या कोर्स कंटेंट है, कैसे पढ़ना है, ये सब बातें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे इस समय जो परेशानी चल रही है पूरी दुनिया में, समय का सदुपयोग करें, ऑनलाइन कम से कम gst practitioner का रजिस्ट्रेशन तो करवा लें। एग्जाम जो है वो नेसिन फिजिकली कंडक्ट करता है, अब हो सकता है इलेक्ट्रॉनिकली ही, पहले भी वो इलेक्ट्रॉनिकली होता था लेकिन फिजिकल सेंटर्स डेजिग्नेट होते थे, अब शायद वो भी नहीं हो पाएगा, बट let's see कैसे वो एग्जाम कंडक्ट करता है नेसिन, बट एग्जामिनेशन आपको अपेयर होकर पास करना पड़ेगा। Uh, मैं आशा करता हूँ आपके लिए यूजफुल रहा होगा ये video. Thank you very much friends. हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए प्लीज़। Thank you.